हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। आज का टेस्ट में हम फिर करेंगे polity के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों के एमसीक्यू क्वेश्चन। तो ये आज का सेशन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेशन है। जैसे हमने पिछले सेशनों में एमसीक्यू क्वेश्चन किए हैं, तो ये आज का सेशन भी आपके लिए धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि इस सेशन में भी हमने वो क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो आपके लिए एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण रह सकते हैं। तो ये हेल्पफुल सेशन है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पिछले सेशनों को आप ज़रूर देखें। अगर आप कंटिन्यू इन सेशनों को देखते आ रहे हैं तो आप जो polity से संबंधित क्वेश्चन है या कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन है तो उनमें आप अपनी जो प्रिपरेशन है और अच्छी कर पाएंगे। तो आज का सेशन में आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं आज के सेशन का। निम्नलिखित में से किसने सभी तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाला व्यक्ति कौन है? Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru, B R Ambedkar, Vallabh Bhai Patel. तो किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? उस व्यक्ति का नाम क्या आएगा? उस व्यक्ति का नाम आएगा बी आर अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है, तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाला व्यक्ति कौन? B R Ambedkar. Comment box में बताइएगा तीनों गोलमेज सम्मेलन थे जो कहाँ कहाँ पर हुए हैं। तीन गोलमेज सम्मेलन हुए हैं, कहाँ कहाँ पर हुए हैं ये आपने बताना है। बी आर अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाला व्यक्ति रहे हैं। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान 1921 ईस्वी में कोलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण कार्य पूरा हुआ है? तो किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान 1921 में कोलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण हुआ था? Elgin, Curzon, Reading, Minto. तो राइट आंसर क्या आएगा? इसका सही जवाब तीन चार क्वेश्चन यहाँ से बन गए। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कहाँ पर है? कोलकाता में। निर्माण किसने करवाया और कब हुआ निर्माण? 1921 में कोलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का हुआ है। तो किसने करवाया था? करवाने वाले कौन थे निर्माण कार्य को? निर्माण कार्य पूरा कराने वाले व्यक्ति का नाम है रीडिंग। रीडिंग ने 1921 ईस्वी में कोलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण करवाया है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ ही सकते हैं। तो नेक्स्ट बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांतित स्वीकार किया गया है। तो नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को कब सिद्धांतित स्वीकार किया है? प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली कब स्वीकार की गई थी? अठारह सौ बयासी में, अठारह सौ तैंतीस में, अठारह सौ अट्ठावन में, अठारह सौ तिरपन में। कब की गई थी भाई ये? इसका राइट आंसर आ जाएगा, इसका राइट आंसर आएगा अठारह सौ तिरपन में। अठारह सौ तिरपन में नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली स्वीकार की गई थी। डी इसका सही जवाब हो जाएगा।
नेक्स्ट आता क्वेश्चन, भारत में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया? तो भारत के अंदर सिविल सेवाओं का सूत्रपात करने वाला कौन था, किसके काल में हुई थी सिविल सेवाओं की शुरुआत? Lord Wellesley, Lord Cornwallis, Lord Curzon, Lord Dalhousie. तो ये बेसिक क्वेश्चन है, काफ़ी बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। भारत में सिविल सेवाओं का जो सूत्रपात है, शुरुआत किसने की थी, तो करने वाला कौन था व्यक्ति जिन्होंने सिविल सेवाएं शुरुआत की, जिन्होंने शुरू की है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? तो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कौन से अधिनियम के तहत, कौन से एक्ट के तहत हुई थी? भारतीय संविधान रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। तो भारत में सर्वप्रथम सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो कब हुई थी ये पूछा है, कहाँ पर हुई है ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो रेगुलेटिंग एक्ट की स्थापना, सॉरी रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर या चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन या भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, किसके तहत सबसे पहले भारत में सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट बनाया गया है? तो किसके तहत बना था ये? ये बना था रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा सबसे पहले भारत में सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट कहाँ पर बनाया गया है। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत ये बनाया गया था। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। माटेंगू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट आधार बनी है। तो माटेंगू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट किसका आधार बनी थी? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारतीय प्रसिद्ध अधिनियम उन्नीस सौ नौ या भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस या भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। बता दो भाई, माटेंगू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट किसका आधार बनी है? मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी क्वेश्चन। माटेंगू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट जो किसका आधार बनी है, किसका आधार बनी थी? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का आधार माटेंगू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट बनी है भाई। माटेंगू चेम्सफोर्ड, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का ये एक रिपोर्ट आधार बनी थी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ए इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। ब्रिटिश इंडिया के निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने सामूहिक कार्यचालन के स्थान पर विभागीय विभागीय पद्धति द्वारा वायसराय या कार्यकारी परिषद पर उनके प्राधिकार और बल दिया प्रदा, बल प्रदान किया गया, प्राधिकार को और बल प्रदान किया गया है, ये पूछा है। ब्रिटिश इंडिया के निम्नलिखित में से किसी एक अधिनियम ने सामूहिक कार्यचालन के स्थान पर विभागीय विभागीय पद्धति द्वारा जो वायसराय की कार्यकारी है उस परिषद पर उनके प्राधिकार को और बल प्रदान किया गया है। कौन से एक्ट के द्वारा बल मिला है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन, इंडियन काउंसिलिंग एक्ट उन्नीस सौ नौ या इंडियन काउंसिलिंग एक्ट अठारह सौ इकसठ या फिर इंडियन काउंसिलिंग एक्ट अठारह सौ बानवे। तो कौन से प्राधिकार को और बल मिला था, कौन से एक्ट के द्वारा? पद्धति द्वारा वायसराय की कार्यकारी जो प्रसिद्ध है पर उनके प्राधिकार को और बल प्रदान किया गया। कौन से एक्ट के द्वारा बल प्रदान किया गया था ये पूछा है। सामूहिक कार्यचालन के स्थान पर विभागीय विभागीय पद्धति द्वारा वायसराय की कार्यकारी प्रसिद्ध पर उनके प्राधिकार को और बल प्रदान किया गया है। तो कौन सा एक्ट है ये? इस एक्ट का नाम क्या है? इस एक्ट का नाम है इंडियन काउंसिलिंग एक्ट अठारह सौ इकसठ। सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? तो कौ, कौन सा अधिनियम है जिसने भारतवासियों को अपने देश का जो प्रशासन है उसमें कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया है? इंडियन काउंसिलिंग एक्ट अठारह सौ इकसठ या चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन या चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। तो किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में ही कुछ हिस्सा लेना यानी हिस्सेदारी लेना ही संभव बनाया है? तो हिस्सेदारी लेना संभव कौन सा प्रशासन में रही थी, कौन से प्रशासन में रही है? तो ये रही है, बता दो भाई, बेसिक क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट ही रहेगा क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ हिस्ट्री पढ़ रहे हैं हम, भारतीय संविधान का इतिहास, और आज आधुनिक इतिहास में कितने आर्टिकल हो चुके हैं वो तो क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे ही। हम आने वाले समय में वो क्वेश्चन भी आपको करवाएंगे। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया था? कौन सा एक्ट था वो? वो एक्ट था इंडियन काउंसिलिंग एक्ट अठारह सौ इकसठ। तो अठारह सौ इकसठ के तहत क्या बना है? भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा, कुछ हिस्सेदारी दी गई है। कौन से अधिनियम के तहत या कौन सा आर्टिकल के तहत? इंडियन काउंसिलिंग एक्ट अठारह सौ इकसठ के तहत। ए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। तो आज का सेशन में हमने भारतीय संविधान का इतिहास यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ हिस्ट्री से संबंधित क्वेश्चन किए। ये आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और जल्दी हम आपको अगला सेशन आपके बीच लेके आ रहे हैं, तो आप अगले सेशन का वेट कीजिएगा। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों तब तक थैंक्स फॉर वाचिंग। जय हिंद, जय भारत।